Hey guys, welcome back to my channel ज़िंदगी का सफ़र। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, आज का डूडल फ्रांसीसी चित्रकार रोज़ा बोनर का दो सौवां जन्मदिन मना रहा है, जिनके सफल करियर ने कला में महिलाओं की भावी पीढ़ी को प्रेरित किया। दो सदियों पहले कला जगत में महिलाओं के लिए उपलब्ध शैक्षिक अवसर सीमित थे, लेकिन कला रोज़ा बोनेर के खून में थी। चित्रकारों के परिवार में जन्मी फ्रांसीसी कलाकार बात करने से पहले पेंसिल और कागज़ से स्केचिंग कर रही थी। अपने पिता के प्रोत्साहन और संरक्षण के साथ एक परिदृश्य और चित्र चित्रकार बोनेर 19वीं शताब्दी की सबसे महत्वपूर्ण महिला चित्रकारों में से एक बन गई। रोज़ा बोनर का जन्म आज ही के दिन यानी कि 16 मार्च 1822 में फ्रांस के बोर्दो में हुआ था। उनकी प्रारंभिक कलात्मक शिक्षा उनके पिता एक मामूली परिदृश्य चित्रकार द्वारा सुगम की गई थी। यद्यपि कला में करियर के लिए उनकी आकांक्षाएं उस समय की महिलाओं के लिए अपरंपरागत थी। बोनेर ने सावधानीपूर्वक अध्ययन के वर्षों के माध्यम से कलात्मक परंपराओं के विकास का बारीकी से पालन किया और उन्हें कैनवस पर अमर करने के लिए रेखा चित्र तैयार किया। एक पशु चित्रकार और मूर्तिकार के रूप में बोनेर की प्रतिष्ठा 1840 के दशक में बढ़ी। उनके कई कार्यों को 1841 से अठारह तक प्रतिष्ठित पेरिस सैलून में प्रदर्शित किया गया। विद्वानों का मानना है कि अठारह सौ उनचास में प्लोइंग इन द निर्वने की एक प्रदर्शनी एक सरकारी आयोग जो अब फ्रांस में स्थित है, Musee National du Chateau de Fontainebleau ने उन्हें एक पेशेवर कलाकार के रूप में स्थापित किया। अठारह में बोनर ने अपनी पेंटिंग द हॉर्स फेयर के साथ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त की, जिसमें पेरिस में आयोजित घोड़े के बाजार में प्रदर्शित किया गया था। उनके सबसे प्रसिद्ध काम के रूप में यह पेंटिंग न्यूयॉर्क के मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम ऑफ आर्ट में प्रदर्शित है। इस प्रसिद्ध पेंटिंग का सम्मान करने के लिए फ्रांसीसी महारानी यूजनी ने 1865 में देश के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कारों में से एक Bonheur the Legion of Honour से सम्मानित किया गया। 1899 में 77 वर्ष की आयु में बोनर की मृत्यु हो गई। सच में बोनर का जीवन हम सब के लिए प्रेरणादायी है। उम्मीद करती हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें सो that कि मेरे सारे न्यू वीडियोस आपको टाइम पर मिलते रहें। Thank you so much.